RD SHARMA SOLUTIONS है ये, CLASS 12 है, Chapter 10 differentiability, एक्सरसाइज है 10.2। If f is defined by fx equals x square, find f dash 2। इसका मतलब ये है, पहली चीज तो आपको f dash निकालनी है, इसका मतलब आपको डिफरेंशिएशन निकालना है, और डिफरेंशिएशन निकालने के बाद जहां x होगा वहां पर 2 रख देना है। तो डिफरेंशिएशन इसका देखिए, अगर डायरेक्ट मैं बताऊं तो 2x है, है ना, d by d x. Basically इसका मसला ये है कि आप x स्क्वायर को डिफरेंशिएट करेंगे तो 2x आता है, फर्स्ट प्रिंसिपल से करें या जैसे भी करें, लेकिन यहां पर हम जो भी करेंगे वो फर्स्ट प्रिंसिपल से करेंगे, शुरुआती दौर है ये, इसलिए अब हम ये जानते हैं कि ये एक पॉलिनोमियल है, और पॉलिनोमियल जो होता है या पॉलिनोमियल फंक्शंस जो होते हैं वो हर जगह पर डिफरेंशिएबल होते हैं। तो हम क्या करेंगे, एफ डैश एक्स निकालने के लिए या एफ डैश एक्स या एफ डैश टू जो निकालना है उसके लिए क्या करेंगे, मतलब बेसिकली अगर कोई भी कर्व है अपना तो उसको आप 2 पे देखना चाहेंगे, तो उसके लिए क्या करेंगे, देखिए f x minus f c divide by x minus c limit x tends to c, ये तरीका होता है। सी इसमें कहा गया है 2, तो या, यहां पर क्या करना है एफ, अच्छा यहां पर अब जैसी हम बात करेंगे 2 की, तो यहां पर रखेंगे 2 प्लस एच, क्या रखेंगे 2 प्लस एच। अब क्योंकि ये डिफरेंशिएबल है, इन्होंने एफ डैश टू निकालने के लिए कहा है, हम differentiability कैसे चेक करते थे कि भाई हम इसके पीछे जाएं, इसके आगे जाएं, यहां पर 2 माइनस एच रखें, यहां 2 प्लस एच रखें और दोनों बराबर कर दें और कहें कि भाई डिफरेंशिएबल है। क्योंकि ऑलरेडी डिफरेंशिएबल है इसलिए हम केवल ये वाला प्लस वाला टर्म ले लेते हैं, क्योंकि इस 2 माइनस एच भी रखेंगे तो भी सेम चीज आएगी। एफ टू प्लस एच रख रहे हैं, minus F two divided by F two क्यों रखा, क्योंकि यहां पर 2 आएगा, सी टू है इसमें, divided by x minus two, यानी कि एक्स की जगह आप रख रहे हैं 2 प्लस एच और minus two, two two cancel, नीचे आया एच केवल। इसी ये बार बार करने की आवश्यकता नहीं है अब, क्योंकि पहली एक्सरसाइज हम देख चुके हैं। आप जानते हैं कि नीचे ये फाइनल जो वर्जन आता है आपका, जिसे कहेंगे हम फर्स्ट प्रिंसिपल, वो यही आता है। खैर यहां पर हम करने के लिए क्या करेंगे, एफ टू प्लस एच मतलब इस जगह पे एक्स स्क्वायर में एक्स की जगह टू प्लस एच रख दीजिए, तो टू प्लस एच का whole square minus F two क्या होगा, इसकी जगह 2 रख दीजिए, तो 2 स्क्वायर। एच को डील करते हैं अभी, डिनोमिनेटर को बाद में डील करते हैं, पहले इसको न्यूमरेटर देख लेते हैं। A plus B whole square, तो A square plus B square plus two A B, ये दोनों हटा दीजिए पहले। ये आया आपका H square plus two two four H, इससे एच कॉमन ले लीजिए। ध्यान रहे हर जगह जो है limit h tends to zero चल रहा है, इसलिए मैं सॉल्यूशन साथ रखता हूं, साथ दिखाता हूं आपको कि आपको पता रहे कि हमें क्या लिखना है। ये तो मैं लॉजिक या रीजनिंग बताता हूं, ये आपके कॉपी में या एग्जाम में जैसे लिखना है वो यहां पर दर्ज होता है।
लॉजिक यहाँ से सीखिए। एच कॉमन ले लीजिए, एच प्लस फोर आ गया। अब मैंने बताया था डिनोमिनेटर एच चल रहा है, इसको यहाँ इंट्रोड्यूस कर देते हैं। Limit h tends to zero है, ये दोनों कैंसिल हो गया, एच टेंड्स टू जीरो यहाँ लगा दीजिए, ये जीरो हो गया, तो केवल फोर बचा आपका। तो एफ डैश टू कितना आ गया जी, फोर आ गया। यहाँ पर एफ एक्स आपको दिया है, ये भी एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, यानी पॉलिनोमियल ही है, ये भी ये भी पॉलिनोमियल है। आपको बताना है f dash five equals twice of f dash seven by two. ये seven by two three point five है, तो एफ डैश फाइव निकालिए, f dash seven by two निकालिए और दोनों को रख दीजिए साथ में, देखेंगे कि एक दूसरे का ट्वाइस होगा या दुगना होगा। यही इसमें काम करना है। बेसिकली आप एफ डैश एक्स निकाल लीजिए, उसके बाद उसमें रखते रहिए वैल्यू, तो एफ डैश एक्स निकाल लेते हैं। और फर्स्ट प्रिंसिपल क्या कहता है? फर्स्ट प्रिंसिपल कहता है एफ डैश एक्स होता है f x plus h minus f x divided by h, limit h tends to zero. अब से आगे हम केवल यही चीज यूज करेंगे जो मैंने आपको बताया है। बाकी जो चीजें थी डिस्कशन के लिए थी, आपको समझाने के लिए थी। मैंने बताया था left hand limit, right hand limit, left hand derivative, right hand derivative, वो सारी चीजों को हम डिस्कस कर चुके हैं, समझ भी चुके हैं। अब आपको ये ध्यान में रखना है, जब भी आपसे डिफरेंशिएशन की बात हो, आप फर्स्ट प्रिंसिपल में इसी का उपयोग करेंगे। ओके, चलिए साहब, एफ एक्स प्लस एच, यानी इस जगह आप एक्स प्लस एच रख दीजिए यहां पर, तो ये होगा एक्स प्लस एच इसका whole square minus four into x plus h और प्लस सेवन, ये हो गया। इसको स्क्वायर ब्रैकेट में डालिए हमेशा, क्योंकि ये दोनों टर्म अलग है, ये अलग है। एफ एक्स मतलब ये आपका minus x square minus four x plus seven. अच्छा, डिवाइडेड बाय क्या आएगा? डिवाइडेड बाय आपका एच आएगा, ये एच है। देखिए डिवाइडेड बाय एच यहां पर नहीं लिख रहा हूं मैं, और limit h tends to zero ये भी नहीं लिख रहा हूं, ये हर जगह चलेगा। डिवाइडेड बाय एच भी चल रहा है, ये भी चल रहा है। हमारा मेन ये है कि हमको कुछ इसको सॉल्व करना है और साथ में कुछ एच लेके आना है ताकि एच और एच नीचे कैंसिलेशन हो जाए। इसको खोल लेते हैं। ये है x square plus h square plus two x h, ये होगा आपका minus four x minus four h plus seven, ये हो गया। अब इसको खोल लेते हैं, minus x square plus four x minus seven, x square से एक्स स्क्वायर को हटा दीजिए, ओके। अब फोर एक्स को फोर एक्स से हटा दीजिए, सेवन को सेवन से हटा दीजिए, तो क्या बना आपका h square plus two x h minus four h. अब देखिए इसमें एच सब में कॉमन मिल रहा है, एच ले लीजिए बाहर, h plus two x minus four. अब जो डिनोमिनेटर में एच था उसको हम इंट्रोड्यूस कर देते हैं। आपको हर जगह लिखना है, मैं एक ही जगह लिख रहा हूं जस्ट टू सेव टाइम, और कोई बात नहीं है। और limit h tends to zero तो ये तो चलेगा ही चलेगा, ये तो इंटीग्रल पार्ट है फर्स्ट प्रिंसिपल को समझाने का। ये दोनों कैंसिल कर दीजिए, लिमिट लगा दीजिए एच टेंड्स टू जीरो यहाँ पर, तो क्या बना आपका टू एक्स माइनस फोर।
तो एफ डैश एक्स आपका आ गया टू एक्स माइनस फोर। अब हम करते हैं दो काम, इसमें रखते हैं एफ फाइव, फाइव क्या होगा, two into five minus four यानी कि टेन माइनस फोर छः हो गया। अब रखते हैं एफ डैश में सेवन बाई टू, तो two into seven by two minus four, two two cancel, seven minus four three. अब थ्री और छः में क्या रिलेशन है, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो ये प्रूव हो गया। ये आपका आया है सिक्स, ये आपका टू और ये थ्री आया है, तो सिक्स बराबर टू इंटू थ्री, ये प्रूव कर दिया आपने। Show that the derivative of the function f given by, इसका डेरिवेटिव x बराबर एक पर और x बराबर दो पर इक्वल है। तो f डैश एक्स निकाल लेते हैं और तरीका वही रहेगा, कोई परिवर्तन तो है नहीं हमारे पास। मैं फिर से लिख देता हूं ताकि आपके दिमाग में बिल्कुल जज्ब हो जाए। F डैश एक्स जो होता है वो है f x plus h minus f x divided by h limit h tends to zero. ये जो चीज़ है और ये आपको हमेशा ध्यान रखनी है, हर जगह पे आएगी। मैं आपको न्यूमरेटर ज़्यादा बताता हूँ क्योंकि वहीं से चीज़ें निकलेंगी, वही मेन होता है कंप्यूटेशन में जहाँ प्रॉब्लम आती है या एरर आती है। क्योंकि ये इजी क्वेश्चंस हैं, ये आप आराम से कर लेंगे। आगे आप देखेंगे कि यहाँ पर अगर माइनस प्लस का फेर हो जाए तो चीज़ें सॉल्व नहीं हो पाती। चलिए साहब, इसी जगह x प्लस एच रखिए तो टू एक्स प्लस एच का होल क्यूब स्क्वायर ब्रैकेट में डाल देता हूँ, माइनस नाइन, एक्स की जगह हम x प्लस एच रख रहे हैं, x प्लस एच का whole square plus twelve into x plus h plus nine minus minus क्या होगा, ये वाला two x cube minus nine x square plus twelve x plus nine. ये a plus b whole cube है। A plus b whole cube जो होता है उसका फॉर्मूला होता है a cube plus b cube plus three a b a plus b, ऐसे करते हैं इसको। तो ये आपका टू बाद में डील करते हैं, पहले इसको खोल लेते हैं। ये होगा आपको x प्लस एच का होल क्यूब, तो x प्लस एच का होल क्यूब इसी फॉर्मूले से ओपन कर लीजिए, a cube plus b cube plus three a b a plus b, चाहे तो इसको भी खोल लीजिए, x cube plus h cube plus three x square h plus three x h square, क्योंकि सामने टू है तो टू से मल्टीप्लाई करके यहां लिख दीजिए। तो ये यहां पर आएगा two x cube plus two h cube plus three two ज़ा six x square h plus three two ज़ा सिक्स एक्स एच स्क्वायर। अब यह है माइनस तो पहले इसको कर लेते हैं सोल्यूशन, फिर यहाँ पर नेगेटिव में रख देंगे। तो x plus h whole square क्या होगा, x square plus h square plus two x h, nine बाहर है तो nine x square nine h square plus nine two से एटीन एक्स एच है ना, नाइन टू से एटीन एक्स एच। अब नेगेटिव में है तो नेगेटिव में रख दीजिए, nine x square minus nine h square minus eighteen x h, ये कितना होगा, plus twelve x plus twelve h plus nine, और नी, नीचे जो है उसको खोल दीजिए, minus two x cube plus nine x square minus twelve x minus nine. अब देख लीजिए आपका कौन कौन सी चीजें हट रही है। तो टू एक्स क्यूब कहीं मिल रहा है, इसको हटा दीजिए इससे, नाइन एक्स स्क्वायर कहीं मिल रहा है, बिल्कुल मिल रहा है, इससे हटा दीजिए, ट्वेल्व एक्स कहीं मिल रहा है, बिल्कुल मिल रहा है, ट्वेल्व एक्स, नाइन नाइन से कट रहा है। अब क्या बचा आपका, टू एच क्यूब। अब इनसे देखिए, इसमें एच, इसमें एच, इसमें एच, इसमें एच, इसमें एच, इसमें एच, सब में एच है, एच कॉमन ले लीजिए, एच आपका कॉमन आ गया तो आपका आधा सोल्यूशन मिल गया क्योंकि डिनोमिनेटर में एच है। तो ये बनेगा आपका h square plus six x square, ये दोनों हो गए। अब ये इसमें भी आपका सिक्स एक्स एच ये भी हो गया, माइनस नाइन एच क्योंकि एच बाहर ले लिया, ये माइनस एटीन एच तो एक्स हो गया, ये भी ले लिया, ट्वेल्व एच में प्लस ट्वेल्व, बाकी सारे हो गए। अब नीचे आपका एच था ही, limit h tends to zero चल ही रहा है, ये दोनों हटा दीजिए, एच टेंड्स टू जीरो लगा दीजिए, इस पे जीरो, इस पे जीरो, इस पे जीरो, तो क्या बना आपका six x square minus eighteen x plus twelve, ये आपका डिफरेंशियल आ गया। अब इनका कहना है ये आपका एफ डैश एक्स आ गया बेसिकली। ये कहते हैं वन पे और टू पे दोनों इक्वल है, तो वन डाल दीजिए इसमें, एक्स की जगह वन डाल रहा हूं, एफ वन कर रहे हैं, तो सिक्स वन स्क्वायर वन ही हो गया, minus eighteen plus twelve, F two भी कर लीजिए साथ में, ये आपका सिक्स टू टू ज़ा four minus eighteen into two plus twelve, देखिए क्या आता है, ये छः छः और बारह हो गया अट्ठारह, अट्ठारह माइनस अट्ठारह जीरो, ये twenty four minus eighteen two thirty six plus twelve, चौबीस और बारह हो गया छत्तीस, छत्तीस माइनस छत्तीस जीरो, है ना जी। तो ये भी जीरो, ये भी जीरो, तो इनका कहना सही है, हमने प्रूव भी कर दिया, बता भी दिया कि हाँ भाई डिफ्रेंसिएशन निकाला और दोनों के दोनों आपके जीरो भी आ गए। If for the function, इसको फाई या साई कुछ भी कह सकते हैं आप, क्योंकि ये हमारे लैंग्वेज के तो है नहीं, ये लैटिन ग्रीक से आए हुए हैं, तो फाई कह लेते हैं इसको फिलहाल। फाई एक्स ये है आपका, phi dash five ninety seven है, आपको लैम्डा निकालना है।
तो इसका फाइव डैश फाइव मतलब फाइव डैश निकाल लेते पहले, इसका फाइव डैश निकालने के लिए। करना वही है, कोई इसमें मतलब अलग चीज़ नहीं है, करेंगे वही। मतलब अगर आप ये फाइव एक्स कर दें, जैसे एफ एक्स था उसकी जगह फाइव एक्स है और कुछ नहीं है। तो फाइव डैश एक्स निकालने के लिए क्या करेंगे, एफ सॉरी फाइव एफ का आदत पड़ गई ना, x plus h minus five x divided by h. साहब इसमें एक्स प्लस एच रख देते हैं, लैम्डा ध्यान रखें limit h tends to zero और ये एच डिनोमिनेटर में चला चला चलता चला जाएगा, ये मैं लिख नहीं रहा हूँ, ये दोनों नहीं लिखूंगा, ये आखिर में इंट्रोड्यूस करता हूँ मैं ताकि थोड़ा सा समय बचे और फाइनल जहाँ पर इसकी ज़रूरत हो वहाँ पर लिख लेंगे। ये हो गया लैम्डा एक्स प्लस एच का whole square plus seven into x plus h हो गया ये, और माइनस फोर माइनस, अब इसको पूरे को ऐसे लिख दीजिए lambda x square plus seven x minus four. तो इसको आप ओपन कर लेते हैं, ये हो जाएगा लैम्डा, ये x square plus h square plus two x h है ये, लैम्डा लगा दीजिए इसमें, lambda x square plus lambda h square plus two lambda x h, ये क्या बनेगा plus seven seven x plus seven h, ये माइनस फोर है, इसको भी खोल दीजिए, minus lambda x square minus seven x plus four, इन दोनों को काट दीजिए, सेवन एक्स को काट दीजिए, फोर को काट दीजिए, ये क्या बना आपका। अब इसमें से ये एक दो तीन एच ले लीजिए बाहर, तो lambda h plus two lambda x plus seven. अब मैं वो जो डिनोमिनेटर में था उसको इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ क्योंकि वो ऑलरेडी था। Limit h tends to zero लगाऊंगा क्योंकि ये दोनों कैंसिल होंगे, इस पे एच टेंड्स टू जीरो में ये zero, two lambda x plus seven आ गया, तो two lambda x plus seven है ये। अब इन्होंने कहा कि जो फाइव डैश फाइव है वो नाइन्टी सेवन है, मतलब अगर मैं इसमें फाइव रखता हूँ इस वाले में, ये फाइव डैश ही तो है, एक्स है, इसमें एक्स की जगह फाइव रखता हूँ तो नाइन्टी सेवन आना चाहिए, तो कर देते हैं two into lambda into x की जगह फाइव रख दीजिए प्लस सेवन, इसको बता रहे हैं कि नाइन्टी सेवन के बराबर है। ओके, तो ये टू लैम्डा फाइव मतलब बेसिकली टेन लैम्डा हो गया, टेन लैम्डा इक्वल्स सेवन को इधर जाइए, नाइन्टी सेवन माइनस सेवन हो गया नाइन्टी, तो टेन लैम्डा बराबर नाइन्टी, लैम्डा बराबर नाइन, ये लैम्डा बराबर नाइन, ये इसका उत्तर हो गया।
If f x is this, find f dash four. देखिए इस तरीके का अभी अभी एक क्वेश्चन किया है हमने, तो मैं आपको बस इसको फटाफट बता देता हूँ। F x plus h minus f x by h, इसकी जगह आप एक्स प्लस एच रखिए पहले एक्स की जगह, और इसको ओपन कर दीजिए, फिर माइनस करके ये सारों को लिख दीजिए और साइन चेंज करके बस मैक्सिमम कैंसिल हो जाएंगे, फाइनल जो बचेगा उसमें से एच बाहर लीजिए, एच और एच ये कैंसिल हो जाएंगे, जहां भी आपको एच दिखता है वो सब टर्म्स आप हटा देंगे, ठीक है जी, जैसे ये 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 सब हट जाएंगे, तो three x square plus fourteen x plus eight आ जाएगा आपका। इसमें फाइनली फोर रख दीजिए इस वाले में, तो फोर रखेंगे तो आपका एक सौ बारह आ जाएगा। Find the derivative of the function f defined by f x equals m x plus c at x equals to zero. अब होता यह है कि हम लोग फटाफट क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करने लगते हैं, हमको ये ध्यान देना चाहिए कि ये कह क्या रहे हैं। एफ एक्स बराबर एम एक्स प्लस सी मतलब वाई बराबर एम एक्स प्लस सी, ये है क्या? ये तो आपका एक स्ट्रेट लाइन है, है ना। और at x equals to zero, तो एक्स इक्वल्स टू जीरो का मतलब क्या हुआ, आप यहां की बात कर रहे हैं, इस जगह पे इसका डेरिवेटिव निकालना है, है कोई ये स्ट्रेट लाइन, ये कोई एक स्ट्रेट लाइन है, और क्योंकि सी इंटरसेप्ट है इसका ऑलरेडी, मतलब m, y equals m x अगर होता तो ये यहां से पास हो रही होती, लेकिन y equals m x plus c तो या तो ये ऐसे जा रही होगी या ऐसे जा रही होगी, ये थोड़ा ध्यान देना है आपको। अब इसका डिफ्रेंसिएशन भी वैसे ही होगा, कोई फर्क तो पड़ेगा नहीं, वही करेंगे हम f x plus h minus f x by h, limit h tends to zero, ये आपका एफ डैश एक्स हो जाएगा। एफ एक्स प्लस एच, इसकी जगह एक्स प्लस एच रख दीजिए, m x plus h plus c minus f x क्या हो जाएगा, ये रख दीजिए m x plus c divided by h. मैं वो लिख नहीं रहा हूँ अभी, पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं, और लिमिट भी चल रही है, पहले इसको कर लेते हैं, m x plus m h plus c minus m x minus c. तो ये एम एक्स से एम एक्स हटा दीजिए, सी से सी हटा दीजिए, एम एच बचा। अब इंट्रोड्यूस कर देता हूँ मैं एच को, limit h tends to zero तो चल ही रहा है, तो एच एच कैंसिल हो गया, केवल एम बचा। अच्छा, इससे क्या हुआ, मैंने ये क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है, सॉल्व सोल्यूशन में तो बहुत ईजी है, लेकिन एफ डैश एक्स बराबर एम आया, तो इससे क्या प्रूव हुआ कि जो y बराबर m x plus c line होती है उसमें ये होता है y इंटरसेप्ट, मतलब y पे कितना काटता है ये c होता है, और ये जो एंगल है यानी कि m या इस कहें tan थीटा या y बाय एक्स, ये आपका स्लोप होता है।
तो जब हम डिफ्रेंसिएशन निकाल रहे हैं इसका, ये तो सीधी सीधी लाइन है, इसका जब हमने डिफ्रेंसिएशन निकाला तो निकल के आया m, और ये हमने, ये इससे प्रूव हो गया कि डिफ्रेंसिएशन का मतलब, डेरिवेटिव का मतलब स्लोप निकालना होता है, dy by D x निकालने का मतलब, या कहें कि इंस्टेंटेनियस पॉइंट का आप वैल्यू निकालने का मतलब आप slope d y by d x या tan theta ही निकाल रहे हैं उस पर्टिकुलर पॉइंट पे उस टेंजेंट का, और वो टेंजेंट कौन सी है, वो लाइन ही तो होगी कोई, ठीक है। तो बिल्कुल परफेक्ट आया आपका आंसर। अब इन्होंने कहा x बराबर जीरो पे निकालिए, x तो है ही नहीं इसमें, कहीं है, है आपको दिख रहा है x, तो m ही आएगा, और वो आना भी चाहिए क्योंकि लाइन की स्लोप निकालनी है, लाइन टेंजेंट की स्लोप निकालनी है, और टेंजेंट की स्लोप वही तो डेरिवेटिव होता है। Examine the differentiability of the function f defined by this. अब इसका सोल्यूशन f dash x से होगा। उसका कारण क्या है, जैसे ही आप इसकी लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव, जैसे मैं फॉर एग्जांपल देता हूं आपको f x minus f c, एक एग्जांपल दूंगा कि ये इसको ऐसे क्यों करना पड़ रहा है, वो तरीका क्यों नहीं अपना रहे हैं जो हम नॉर्मली करते हैं। X minus c limit x tends to c. अभी एक छोटा सा एग्जांपल देके बता देता हूं मैं आपको। पहले मैं आपको बता दूं कि क्योंकि नंबर लाइन पे हमको ये पता करना होता है कौन कौन से पॉइंट्स है जिससे चेक करना है। माइनस थ्री हो गया, माइनस टू हो गया, जीरो और ये वन। अब आप यहां पर देखें कि माइनस थ्री और वन पे तो चेक नहीं कर पाएंगे क्योंकि फिर लेफ्ट हैंड पे क्या मिलेगा, राइट हैंड पे तो आपको ये मिल रहा है क्योंकि माइनस थ्री से नीचे दिया नहीं है, वन से ऊपर नहीं दिया है, तो माइनस टू और जीरो पे चेक करेंगे। अगर मैं ये लगाता हूं फॉर एग्जाम्पल, इसी को लेके चलते हैं, टू एक्स प्लस थ्री को ले लेके चलते हैं, मतलब माइनस टू को लेके चलते हैं, एक्स बराबर माइनस टू को लेके चलते हैं। तो आप क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव निकालेंगे, राइट हैंड डेरिवेटिव निकालेंगे, है ना। लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव ही बता देता हूं। एक्स की जगह आप माइनस टू माइनस एच रखेंगे और माइनस टू के पीछे क्या है, ये फंक्शन यूज करना है, तो एफ एक्स की जगह क्या रखेंगे, टू एक्स प्लस थ्री और minus f x, f c क्या हो जाएगा, अगर मैं इसमें माइनस टू डाल दूं, क्योंकि ये इक्वालिटी यहां पर है, माइनस टू डालूं तो क्या मिलेगा। ये केवल टेस्ट के लिए बता रहा हूं आपको कि क्यों इस, इस तरीके से करना पड़ रहा है। जैसे ही यहां पर माइनस टू डालेंगे तो two into minus two plus three, ये हो गया माइनस फोर प्लस थ्री यानी कि माइनस वन, तो माइनस वन यहाँ रखेंगे तो प्लस वन हो जाएगा, डिवाइडेड बाय आपका एक्स माइनस सी, तो एक्स माइनस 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 ये सी आपका मतलब टू है, माइनस टू है तो प्लस टू हो जाएगा। अब x की जगह आप रख दीजिए माइनस टू माइनस एच, तो ये बनेगा two minus two minus h और plus one divided by minus two minus h plus two, तो माइनस एच नीचे आ गया, तो ये हो गया minus four minus two h plus one by minus h, तो minus three minus two h by minus h, इसमें माइनस बाहर ले लीजिए, दोनों से कैंसिल हो जाएंगे ऊपर नीचे नेगेटिव, तो three plus two h by h.
प्रॉब्लम यहाँ ये आएगी कि अगर आप limit h tends to zero लगाते हैं तो यहाँ पर ये तो नीचे ज़ीरो है, नीचे ज़ीरो हो जाएगा, तो ये जो तरीका है वो यहाँ नहीं चलेगा। क्लियर है? क्यों नहीं कर रहे हैं हम? जब ऐसे सिचुएशन आती है तो हम क्या तरीका अपनाते हैं वो बताता हूं आपको। सब क्लियर कर रहा हूं मैं, आपको समझ में तो आ गया ना कि किस पे चेक करना है, माइनस टू और जीरो पे चेक करना है। तो हम क्या करेंगे, हमारे पास ये एफ एक्स है, एफ एक्स क्या है, ये आपका ये दिया हुआ है टू एक्स प्लस थ्री और एक्स प्लस वन और एक्स प्लस टू। तो यहीं पे एफ डैश एक्स निकाल लेते हैं हम। डिफ्रेंसिएशन आपको मान के चलता हूं मैं, आपको पता है, तो इसका डिफ्रेंसिएशन आ जाएगा टू, इसका आ जाएगा वन, इसका आ जाएगा वन, है ना। जैसे डी बाई डी एक्स निकालते हैं टू एक्स प्लस थ्री का, तो क्या आता है two into d by d x of x plus d by d x of three, ये तो कांस्टेंट है, जीरो हो जाएगा, इसका वन बनेगा तो टू ही आएगा। इसी तरीके से इसका भी वन, इसका भी वन। तो एफ डैश एक्स देखें तो टू वन वन आ गया, और किस रेंज में आ गया, पहली रेंज ये है, ये वाली फर्स्ट, इसको मैं ए बी सी कह देता हूँ, दोबारा लिखना ना पड़े, तो ए बी सी हो गया, ये रेंजेस यहाँ हो गई। तो अब हम क्या करते हैं कि अब लेफ्ट हैंड लिमिट निकालेंगे, राइट हैंड लिमिट निकालेंगे डेरिवेटिव की, किसकी, एफ डैश एक्स की, ठीक। तो चलिए जी, लेफ्ट हैंड मैं x बराबर माइनस टू पे चेक करूंगा यहाँ पर, और x बराबर यहाँ पर चेक करेंगे किस पे, जीरो पे। यहाँ पर लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव निकाल, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव तो नहीं कहेंगे, डेरिवेटिव तो हो निकाल चुके हैं हम, लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट करेंगे। तो लेफ्ट हैंड लिमिट में क्या आएगा, लिमिट x टेंड्स टू ये माइनस टू माइनस, और यहां पर क्या लिखेंगे, limit x tends to minus two plus. अब माइनस टू माइनस का मतलब क्या है, ये माइनस टू माइनस मतलब इस इस जगह पे जा रहा है, मतलब इसके पहले, तो ये वाला यूज करेंगे, यानी कि यहाँ टू रख दीजिए, और माइनस टू प्लस यानी कि माइनस टू के ऊपर जा रहे हैं, तो ये वाला यूज करेंगे, इसके लिए डिफरेंशियल था वन। अब इसमें आप लिमिट लगाते रहिए, एक्स पे कुछ भी रखते रहिए, एक्स तो है ही नहीं यहाँ पर, तो ये टू आएगा, ये वन आएगा। अब एल एच एल और आर एच एल क्या है, ये, ये टू आया, ये वन आया, यानी कि दोनों को मैच नहीं करते, इसका मतलब x बराबर माइनस टू पे तो ये आपका डिफरेंशिएबल नहीं है। x बराबर जीरो पे चेक कर लेते हैं, इसमें भी ये करेंगे, एल एच एल निकालेंगे, लेफ्ट हैंड लिमिट डेरिवेटिव की, और right hand derivative, right hand limit निकालेंगे डेरिवेटिव की। और लिखते कैसे हैं इसको, लिखने का तरीका ये हो गया आपका लिमिट x टेंड्स टू ये जीरो माइनस यहां लिख देंगे, यहां limit x tends to zero plus लिख देंगे। ओके, जीरो माइनस मतलब जीरो के पीछे जाइए यहां पर, तो ये मतलब ये वाला फंक्शन यूज करेंगे, डेरिवेटिव क्या था इसका वन, और x tends to zero plus मतलब जीरो प्लस मतलब यहां यहां पर आएंगे तो ये इसका डेरिवेटिव देखिए क्या निकाला था वन। अब आप कुछ भी लगाते रहिए, x, x तो है ही नहीं इसमें, तो इसका वन आएगा, इसका भी वन लगाए, क्योंकि x है नहीं ना, तो ये कांस्टेंट वैल्यू है तो वन वन आ जाएगा। अब आप देखिए ये दोनों सही आ गई, मतलब दोनों एक जैसी आ गई, तो इस पे तो ये डिफरेंशिएबल नहीं है, x बराबर जीरो पे डिफरेंशिएबल है।
Write an example of a function which is everywhere continuous but fails to differentiable exactly at five points. तो इसके कई तरीके हैं, कोई भी फंक्शन आप यूज कर सकते हैं। आ, मेरा बड़ा पसंदीदा फंक्शन है आपका मॉड्यूलस एक्स, y बराबर मॉड्यूलस एक्स। पहले मैं थोड़ा सा बता देता हूं कि ये क्यों चूज किया। Y बराबर x का मतलब होता है ऐसी एक स्ट्रेट लाइन जो ओरिजिन से पास हो रही हो, लेकिन y बराबर मॉड x करते ही ये जो लाइन नेगेटिव में कुछ नहीं रहता, ये हमेशा पॉजिटिव वैल्यू देता है, तो इसको आप हटा देंगे और यहाँ पर जो लाइन है उसको ये ही लाइन को इसकी मिरर इमेज यहाँ पॉजिटिव कोऑर्डिनेट सिस्टम में ले आएंगे। ये नेगेटिव कोऑर्डिनेट सिस्टम्स है, ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव, तो ऊपर ले आएंगे। तो ये जो पॉइंट है आपका यहाँ पर ये नॉन डिफरेंशिएबल हो गया इस पॉइंट पे, क्योंकि सडन चेंज है, स्मूथनेस नहीं है। तो आप क्या करेंगे, y बराबर मॉड x तो एक लिख देंगे। अब आपको चाहिए पांच पॉइंट, तो आप चाहे तो इसको x प्लस वन कर लीजिए, एक x प्लस टू जोड़ दीजिए, एक x प्लस थ्री जोड़ दीजिए, एक x प्लस फोर जोड़ दीजिए, है ना, एक दो तीन चार पाँच। तो ये कॉन्टिन्यूस, देखिए इसमें फायदा ये है कि y बराबर मॉड x ये कॉन्टिन्यूस होता है। कॉन्टिन्यूस मतलब कोई ब्रेक नहीं है। यहां से अगर आप बगैर हाथ उठाए अगर रेखा खींचना चाहे तो ये बगैर हाथ उठाए आप आगे बढ़ जाएंगे, लेकिन इस पॉइंट पे m या tan थीटा ये चेंज हो रहा है, इसीलिए डिफरेंशिएबल नहीं है। अच्छा, एक और इसका उत्तर बता देता हूं आपको। चाहे तो आप यहां x माइनस वन कर लें, यानी दोनों ही तरीके से कर सकते हैं, ये x माइनस वन कर दें, x minus two, x minus three, x minus four, ये भी इसका आंसर सही होगा। अब थोड़ा सा एक चीज और बता देता हूं आपको, y बराबर x माइनस वन का मतलब क्या होता है? इसका मतलब यह है कि जब x जीरो है, यानी कि जब y एक्सिस के बारे में बात कर रहे हो आप, तो y माइनस वन है, तो y माइनस वन यहां हुआ है ना। X प्लस वन लेने का मतलब बस यही था कि ये अब ये इधर आ जाएगा इस तरीके से, है ना। जब y, जब x जीरो है यानी y एक्सिस पे y माइनस वन है, और जब y जीरो है तो x वन है, y जीरो होता है x एक्सिस, ये वन है, तो ये जो, ये जो लाइन है ये इस तरीके से बनेगी। अब इसको छोड़ भूल जाइए, अब आपका ग्राफ इस तरीके से बनेगा। फिर अगला कौन सा बनेगा, इस पॉइंट पे ऊपर जाके ऐसे ऐसे करके, क्लियर। अब सब जुड़े हुए हैं आपस में, ऐड कर दिया आपने, तो ये इसका उत्तर हो जाएगा। Discuss the continuity and differentiability of f x equals log of, मतलब एक तो मॉड्यूलस है लॉग में और x में भी मॉड्यूलस है, तो ये थोड़ा सवाल वही समझ पाएंगे जिनको लॉग, लॉग पे बड़ी पकड़ हो। ये पूरा जो खेल है, पूरा जो गेम है इस कॉन्टिन्यूटी differentiability का, वो लॉग पे आधारित है जी। किस पे आधारित है? लॉग पे। लॉग अगर आपको आता है तो बहुत आसानी से समझ जाएंगे।
पहले आपको मैं आंसर दिखा देता हूँ। इस कई लोग जो है वो खुद करना चाहेंगे तो वो इसको कर लें, थोड़ा सा हेल्प ले लें यहाँ से, और जिनको मदद की ज़रूरत है उनके लिए मैं बता रहा हूँ। पहली चीज़ इसमें क्या क्या है, इसमें है आपका log x। तो आपको log x के बारे में पता होना चाहिए। Log x जो है उसका फंक्शन कुछ ग्राफ इस तरीके का होता है, ये आपको अच्छी तरह पता है। Log x का मतलब केवल इतना ही होता है। Log x का मतलब क्या है, अगर मैं y के बराबर करूं, बेस e है, तो ये होता है e की पावर y बराबर x, यही तो है log x, यही है और कुछ नहीं है। अब बात यह है कि ये वन पे x axis को कट कर रहा है, मतलब ये पॉइंट क्या होगा आपका वन कॉमा जीरो। इसी तरीके से जब आप नेगेटिव के बारे में बात करेंगे, क्योंकि जहां आपका मॉड्यूलस लग गया, जहां मॉड्यूलस, ये मॉड्यूलस साइन आ गया, तो आप पॉजिटिव नेगेटिव दोनों के बारे में बात करेंगे। क्लियर? तो यहां पर ये जो आपका है इधर पे, ये आपका क्या है, नॉर्मल लॉग एक्स फंक्शन है, ये नॉर्मल लॉग एक्स फंक्शन है। अब क्योंकि हम लॉग एक्स को पॉजिटिव नेगेटिव दोनों ले रहे हैं, क्योंकि हमको लॉग एक्स करना पड़ेगा कहीं ना कहीं, वो क्या करेंगे अभी मैं बताता हूं आपको, लेकिन आपको क्या नहीं बता रहा हूं कि जैसे ही आप मॉड्यूलस लॉग एक्स के बारे में बात करते हैं तब आपको कुछ और चीजें करनी पड़ेगी। लेकिन लॉग एक्स तो ये है, आप नेगेटिव लॉग एक्स भी तो ले सकते हो, तो ये ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस है, ये नेगेटिव एक्स एक्सिस है, तो जब लॉग माइनस एक्स करेंगे ये तो लॉग एक्स हो गया, लॉग माइनस एक्स करेंगे तो यही फंक ये इसी तरीके से बनेगा, लेकिन इस साइड बनेगा, तो ये इस तरीके से बन गया। मैंने बताया आपको लॉग आपको बहुत अच्छे से पता, पता होना चाहिए, तभी आप ये फंक्शन अप्रिशिएट कर पाएंगे ये कैसे बना है। इसको बताने के लिए एक अलग से सेशन लग जाएगा। तो फिलहाल आप ये समझ गए कि ये लॉग एक्स है, ये लॉग माइनस एक्स है। अब मैं जो कुछ करूंगा इसमें, यहां पर दो स्टेप है, यहां पर एक थोड़ा सा कंफ्यूजन रहेगा, आ, उसको क्लियर करने के लिए मैं आपको बता दूं कि क्योंकि यहां पर हम नेगेटिव पे जा रहे हैं। अभी अभी मैंने आपको जो बताया था y बराबर मॉड एक्स का, तो आपको याद है मैंने आपसे कहा था कि ये जो लाइन है ऐसे जा रही है y बराबर x, मॉड बनते ही हमको इसको ऊपर लेना पड़ता है, इसको छोड़ देना पड़ता है, मतलब इसको हटा देंगे ये बनेगा, तभी ये y बराबर मॉड एक्स बनेगा, हर चीज पॉजिटिव रहेगी। तो ये तो नेगेटिव में जा रहा है, तो इसको पॉजिटिव करने के लिए हम यहां पर नेगेटिव माइनस साइन लगाने वाले हैं। इसका मतलब इसको हम ऊपर करेंगे ऐसे, ये चीज ऐसे बनाएंगे। मेरी ड्राइंग और राइटिंग तो आप देख रहे हैं माशाल्लाह है <laughs> मतलब मुझे अब गिनीज अवार्ड मिलना चाहिए गंदी हैंड राइटिंग का। खैर यहाँ पर ये ये भी है, तो इसको आप हटा देंगे। जैसे ही आप मॉड लॉग एक्स करेंगे तो इसका मतलब ये है कि ये इसको हटाने का मतलब ये मॉड मतलब ये है कि अब आप नेगेटिव में कुछ नहीं रख सकते, नेगेटिव में कुछ नहीं आएगा, जैसे यहाँ पर है तो ये ये जो लाइन है ये ऊपर चली जाएगी, ये हट जाएगी। इसको भी हटाएंगे तो ये ऐसी बनेगी कुछ इस तरीके से, ऐसे। तो ये ग्राफ को आप इसमें नीचे का पार्ट ये भूल जाइए, ऐसे बनेगा ये। इस ग्राफ के हिसाब से हमारे क्या क्या पॉइंट्स बन रहे हैं, अभी मैंने आपको बताया था वन जीरो, तो यहां पर क्या है माइनस वन जीरो, तो वन जीरो ये माइनस वन जीरो, तो पूरा ग्राफ कहां तक बढ़ रहा है, ये तो अथाह तक जा रहा है, इंफिनिटी तक जा रहा है, तो ये इंफिनिटी हो गया, ये माइनस इन्फिनिटी हो गया। तो हमारे इंटरवल क्या क्या बने, एक माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन, एक माइनस वन से जीरो, एक जीरो से वन और एक वन से इंफिनिटी। ठीक है जी, तो आपको चार इंटरवल लेने पड़ेंगे इसको सॉल्व करने के लिए। क्लियर है, ये सारी बात क्लियर हो गई। अब आप समझ पाएंगे कि एक्चुअल आया कैसे मामला। तो हम शुरुआत से शुरू करेंगे, मैं हटा देता हूं सब कुछ, हम शुरुआत से शुरू करते हैं इसको। पहले आप समझ लीजिए, हम जाएंगे मॉड एक्स पे। किस पे आ रहे हैं, मॉड एक्स पे शुरुआत। अब पहले मॉड एक्स के बारे में बात करिए। मॉड एक्स का मतलब यह होता है कि x, यदि x greater than और इक्वल टू जीरो हो, नेगेटिव x यदि x लेस देन जीरो, ये तो हम पचासों बार बोल चुके हैं, समझ चुके हैं, ठीक। लेकिन अभी मैंने आपको बताया था कि हमारा पार्टीशन क्या क्या बन रहा है, पूरे इस पूरे सिनेरियो में देखें तो हम इसमें काम नहीं चला पाएंगे। हमारे एक पार्टीशन बनेंगे कौन कौन से, तो ये ऐसी अगर मैं लाइन बनाऊं एक, ये आपका जीरो है, ये नेगेटिव वन है, ये वन है, ये इंफिनिटी है, ये माइनस इन्फिनिटी है। तो माइनस इन्फिनिटी से लेकर जीरो तक ये सारा का सारा नेगेटिव रहेगा। कौन सा, ये x लेस देन जीरो है ना, तो मॉड x को अगर तब्दील करूं मैं तो x लेस देन जीरो है, x लेस देन जीरो पे ये नेगेटिव रहेगा, x greater than equal to zero पे पॉजिटिव रहेगा। तो आप जीरो से वन ले लीजिए पहले, या एक काम करिए नेगेटिव से ही शुरू करते हैं, माइनस इन्फिनिटी से लेकर माइनस वन तक, मतलब यहां से लेकर यहां तक ये x अभी भी नेगेटिव है तो ये आपका नेगेटिव ही आएगा। इसी तरीके से x जब नेगेटिव वन से जीरो पे गया, नेगेटिव वन से जीरो पे गया, जीरो इंक्लूड कर लीजिए इसमें ना, जीरो नहीं इंक्लूड करें अभी, अभी इंक्लूड करेंगे क्योंकि नेगेटिव रहेगा वो, ये माइनस एक्स आ गया। समझ गए ना आप, क्योंकि ये हम चाहे इस पूरे की बात करें नेगेटिव है, इसको आधा आधा तोड़ के बात करें तो भी तो नेगेटिव ही है ना। अब पॉजिटिव पे आ जाइए आप, x greater than equal to zero, तो जीरो से ऊपर, जीरो से ऊपर या बराबर x और किसके नीचे, माइनस वन के नीचे, तो ये तो आप ऊपर चले गए आप, मतलब अभी तो x पॉजिटिव आ गया तो पॉजिटिव x कर दीजिए इसको, पॉजिटिव लिखने की जरूरत नहीं है, x कर दीजिए बस। और माइनस और वन से लेकर इन्फिनिटी, ये तो इसके ऊपर सारा का सारा पॉजिटिव है, तो ये पॉजिटिव है तो ये भी पॉजिटिव, पूरा पूरा पॉजिटिव रहेगा। तो वन से लेकर आप आ गए हैं x को ये इन्फिनिटी, तो ये x हो गया। ठीक है जी, यहां तक समझ में आ गया आपको।
ये क्लियर हो गया। ये चीज़ ये चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा एक जो चीज़ है वो मैं वही वहाँ पर एक पेंच है, बाकी तो आप बहुत अच्छे से समझते हैं बाकी चीज़ें। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब हमारे पास क्या है अगला, मॉड एक्स का काम हो गया। अब लॉग लगा देंगे, तो सब में लॉग लगा दीजिए। लॉग का ऐसे ही होता है, लॉग लगा देते हैं बस, ये लॉग और ये लॉग, ठीक, ये लॉग लगा दिया। अभी हमारा कोई फेरबदल नहीं हुआ है, लेकिन जैसे ही इसके आगे मॉड लगाएंगे तो आपको नेगेटिव वाली चीजें पॉजिटिव करनी पड़ेंगी, समझे? मैंने आपको अभी अभी बताया था कि जैसे ही आप मॉड लगाते हैं नेगेटिव की चीज पॉजिटिव करनी पड़ती है। जैसे ही आप नेगेटिव जब लगाएंगे तो नेगेटिव कहां, नेगेटिव कहां जा रहा है? माइनस वन से जीरो के बीच में जा रहा है, ये नेगेटिव है, और जीरो से बी वन के बीच में नेगेटिव है। ये तो देखिए नीचे यहां का नेगेटिव तो यहीं आ रहा है ना जी। तो आपको इसको ऊपर लाने के लिए इसके दरमियान इसको नेगेटिव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और ये इसको ऊपर लाने के लिए यहां नेगेटिव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो जैसे ही हमने मॉड लगाया, जैसे हमने मॉड लगाया हमारी चीजें कैसे चेंज हो रही है वो ध्यान से देखिए आप। जैसे ही हम इस पे मॉड लगा देंगे, यानी कि मॉड लॉग मॉड एक्स करेंगे, तो कौन कौन सी चीज थी ये माइनस वन से, अभी मैंने आपको ग्राफ में दिखाया, ये तो ऐसे रहेगा, ये लॉग, ये लॉग माइनस एक्स रहेगा, ठीक है। माइनस वन से जीरो वाला जो है नीचे था वो, उसको ऊपर लाना पड़ेगा, तो माइनस लॉग माइनस एक्स हो गया ये, ठीक। जीरो से माइनस वन ये भी नीचे था, इसको भी पॉजिटिव करना पड़ेगा, तो माइनस लॉग एक्स हो गया ये। और वन टू इन्फिनिटी में तो कोई दिक्कत नहीं है, ये लॉग एक्स है, क्योंकि ये, ये दोनों जो थे ये पॉजिटिव थे, ऊपर ही थे, यहां नीचे गया था ये, तो इसको ऊपर लाने के लिए हमको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा नेगेटिव से। यही हमने यही कॉन्सेप्ट यहां पे लगा दिया, ठीक है। तो ये बन गया आपका फाइनल, ये फाइनल, ये और ये इसके लिए, ये इसके लिए, ये इसके लिए, ये इसके लिए, यहां तक क्लियर हो गया। अब मैं इससे आगे बढ़ूंगा, यहां तक अगर क्लियर हो गया है तो अब इससे आगे बढ़ते हैं। तो मैं ये क्लियर करता हूं, और अब मैं, अब इसमें बात यह है कि हमको कॉन्टिन्यूटी differentiability दोनों चेक करना है, तो इसको हटा दीजिए, क्लियर कर देता हूं। अब ये हमारे पास आ गया, इसको फॉलो करेंगे। अब अब हम सबसे पहले क्या करते हैं कि पहले चलिए डेरिवेटिव चेक कर लेते हैं, फिर हम कॉन्टिन्यूटी चेक कर लेंगे। कॉन्टिन्यूटी बहुत आसान, बहुत जल्दी हो जाती है, तो डेरिवेटिव ले लेते हैं। तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव ले लेते हैं यहाँ पे जी, और यहाँ पर राइट हैंड डेरिवेटिव ले लेते हैं, हाँ। और हमको क्या चेक किस पे करना है, आपको याद होगा कि जब हम ग्राफ देख रहे थे तो मैंने आपको बताया था कि एक तो ये माइनस वन जीरो था, एक ये वन जीरो था, है ना। तो माइनस वन पे चेक कर लेंगे, वन पे चेक कर लेंगे, तो यहाँ पर L H D R H D हम चेक कर लेते हैं एक्स बराबर माइनस वन पे पहले, फिर एक्स बराबर वन पे चेक चेक कर लेंगे, ठीक। तो माइनस वन पे चेक करेंगे एक्स बराबर माइनस वन पे, तो यहाँ पर क्या होगा हमारे पास, आ, मैं फॉर्मूला बता देता हूँ, यह है f x minus f c divided by x minus c, ऐसे लेते हैं हम, है ना। तो इसमें एक्स की जगह आप चाहे इस जगह पे एक्स की जगह तो आप क्या रखेंगे, क्योंकि एक्स ये माइनस वन है तो माइनस वन माइनस एच रखना पड़ेगा आपको। यहां पर क्या रखेंगे, एक्स की जगह माइनस वन प्लस एच रखेंगे, और एफ एक्स क्या लेंगे, बस ये मेन है। अब आप माइनस वन से पीछे जा रहे हैं, तो माइनस वन से पीछे जा रहे हैं तो आप ये यूज करेंगे। देख लीजिए minus infinity to minus one, तो माइनस वन के पीछे जा रहे हैं, मतलब इस दरमियान में आप log minus one minus x use करेंगे। तो इस एफ एक्स की जगह मैंने लॉग माइनस एक्स रख दिया, ओके, माइनस। अब एफ सी यानी कि f one, f negative one, log minus one, log minus one क्या होता है, लॉग वन माइनस वन दोनों जीरो होते हैं, तो ये आप, आप जीरो कर दीजिए, divided by x minus c. तो एक्स क्या है यहाँ पे minus one minus h minus c, c क्या है minus one, minus minus plus one हो जाएगा, ये कैंसिल, माइनस एच आ गया आपका, ठीक। और यहाँ पर क्या था हमारा लॉग माइनस, अच्छा माइनस एक्स की जगह भी ये रखना है, अभी मैं अभी परिवर्तित कर रहा हूँ, लॉग इसकी जगह रखना है minus one minus h, minus one minus h, ठीक। और ये आपका हो गया, नीचे क्या हो गया माइनस एच, ठीक, माइनस एच हो गया ये। अब इसमें क्या करेंगे, ये माइनस वन माइनस एच है, क्योंकि हम जानते हैं कि log one plus x by x limit x tends to zero, ये होता है वन, है ना। तो ये बनाने की कोशिश करेंगे जी हम किसी तरीके से। अब क्योंकि यहां माइनस एक्स था, एक्स की जगह ये रखा है, इसका मतलब ये माइनस इसके आगे होना चाहिए, माइनस एक्स है ना ये, एक्स की जगह हमने माइनस वन माइनस एच रखा और ये क्योंकि माइनस है तो ये क्या हो जाएगी, ये प्लस ये प्लस, तो क्या बना आपका, और नीचे नीचे माइनस वन माइनस एच और माइनस माइनस प्लस वन, तो ये तो माइनस ही रहेगा, ठीक है। चलिए log one plus h by h minus मैं यहां ले लेता हूं, limit h tends to zero, अभी भी मैंने बताया log one plus x by x one होता है, तो ये तो वन हो गया, तो ये माइनस बाहर है तो माइनस वन आ गया, ये लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव आ गया।
राइट हैंड डेरिवेटिव कैसे निकालेंगे? और राइट हैंड डेरिवेटिव निकालने के लिए माइनस वन प्लस एच रखेंगे, तो बस बिल्कुल सेम काम करना है, लेकिन अब फंक्शन चेंज हो जाएगा क्योंकि अब आप जा रहे हैं माइनस वन से ऊपर। उसके लिए आप क्या यूज करेंगे, माइनस वन से ऊपर ये minus log minus x use करेंगे, तो minus log minus x use करेंगे। ये ध्यान, ये समझ में आ गया आपको। और माइनस खैर जीरो ही है तो यहाँ मैं नहीं लिख रहा हूँ, ये माइनस जीरो होगा वैसे, divided by x minus c, तो ये minus one plus h minus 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 plus ये, ये कैंसिल एच आ गया आपका। अब माइनस लॉग, ध्यान रखिए ये limit h tends to zero हर जगह लिखा जाएगा, मैं स्किप कर रहा हूं, अब मान के चल रहा हूं कि आप इसे जरूर लिखेंगे। तो माइनस लॉग, अब, अब देखिए माइनस एक्स है ये, एक्स क्या हमारा माइनस वन प्लस एच, इसके आगे माइनस लगाऊंगा मैं तो क्या बनेगा ये one minus h divided by h है ही आपका। अब लगा दीजिए इसे limit h tends to zero. अब चूंकि यहाँ पर नेगेटिव है तो यहाँ नेगेटिव करना पड़ेगा क्योंकि ये log one plus x by x का फॉर्मूला है, तो ये जो होगा वो यहाँ सेम ऐसे ही आना चाहिए। अब माइनस लगाया तो माइनस यहाँ भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये माइनस और ये माइनस प्लस बन जाएंगे। अब ये log one minus h by log one minus h by minus h, इसी फॉर्मूले से ये क्या बन जाएगा वन, मतलब ये वन होता है, तो ये वन लिमिट लगा दी हमने, ये वन आ गया। लेफ्ट हैंड लिमिट हो गया minus one, right hand limit हो गया वन। अब आप देखिए लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट मैच कर रही है क्या? नहीं कर रही है, तो माइनस वन पे ये डिफरेंशिएबल नहीं है। क्लियर? uh, क्या आप x बराबर, क्योंकि वन माइनस वन पे चेक कर लिया, वन पे चेक कर लेंगे आप। मैं मान के चलता हूं कि जो मैंने स्टेप्स बताए वो आपको बिल्कुल सेम अपनाने हैं x बराबर वन पे, ये मैं आपके लिए छोड़ रहा हूं। अगर थोड़ी सी भी प्रॉब्लम आई तो आप यहां पर एक रेफर कर सकते हैं, लेकिन x बराबर वन पे आप खुद करेंगे। अब मैं इसमें एक और काम करता हूं, एक आपको लिमिट भी बता देता हूं क्योंकि हम उन्होंने कॉन्टिन्यूटी भी बताई, पूछी है। देखिए इस पूरे क्वेश्चन का जो निचोड़ था ना वो ये था कि आप ये कैसे बनाते हैं। अगर आपने ये बना लिया तो सारी चीज़ हो जाएंगी। चलिए मैं कॉन्टिन्यूटी चेक कर लेते हैं। तो इस बार ऐसे करते हैं, x बराबर जीरो पे चेक करते हैं, क्योंकि अभी x बराबर जीरो पर differentiability नहीं चेक की थी ना मैंने, तो x बराबर जीरो पे हम इसकी कॉन्टिन्यूटी चेक कर लेते हैं। ठीक है जी, चलिए साहब, तो नहीं माइनस वन और वन पे करनी थी ना, तो x बराबर वन पे चेक कर लेते हैं, है ना। तो left hand limit, right hand limit, x बराबर वन पे चेक करना है, तो फंक्शन क्या बनेगा। अब ये बेसिकली आप limit x tends to one minus करेंगे, यहां पर, यहां पर लिखेंगे limit x tends to one plus. ये क्यों कर रहा हूं मैं, ये जानना चाहता हूं कि फंक्शन कौन सा यूज करेंगे। वन माइनस मतलब वन के पीछे, मतलब ये माइनस लॉग एक्स, यहां लिख दीजिए minus log x. One plus मतलब वन के आगे, मतलब यहां लॉग एक्स।
ठीक है जी, ये लॉग एक्स। अब इसमें क्या करिए आप, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। ये जो x बराबर हम वन माइनस एच रखते थे, x बराबर वन प्लस एच, इसकी आवश्यकता नहीं है क्योंकि हम डायरेक्ट लिमिट लगा सकते हैं। डायरेक्ट लिमिट लगाने पर हम, हमारे पास कोई भी अनटूवर्ड वैल्यू नहीं आएगी। अनटूवर्ड मतलब कोई ऐसी zero by zero, infinite by infinite, zero by infinite ऐसे नहीं आ रही है। डायरेक्ट लगा दीजिए माइनस लॉग, यहाँ वन रख दीजिए और यहाँ पर भी लगा दीजिए, लिमिट लगा दीजिए एक्स सीधा वन, तो लॉग ये वन, तो ये लॉग वन तो जीरो होता है तो ये जीरो आएगा, ये लॉग वन ये भी जीरो, तो जीरो बराबर zero, left hand limit right hand limit आपकी बराबर आ गई। इसका मतलब ये कॉन्टिन्यूअस है x बराबर वन पे। x बराबर माइनस वन पे आपको खुद चेक करना है। ओके, ये कॉन्टिन्यूटी मैं आपके लिए छोड़ रहा हूं जी, ये करके करिएगा और कोई भी दिक्कत आती है तो आप थोड़ा यहां रेफर कर लीजिएगा, ठीक है। Discuss the continuity and differentiability of fx equals e raised to the power mod x. अब पहले मैं आपको रेफरेंस के लिए इसके उत्तर दिखा देता हूं ताकि जो अपने आप करना चाहते हैं वो इसको रेफर करके कर सकें। बाकी जो इसकी लॉजिक और रीजनिंग है उसके बारे में चर्चा करता हूं मैं। पहला ये देखिए कि जहां भी आपका मॉड एक्स आता है, मॉड एक्स का मतलब क्या है कि कोई हर चीज़ पॉजिटिव में रहेगी। तो अगर कोई पॉजिटिव है, मतलब अगर x ग्रेटर देन जीरो है तो, तो पॉजिटिव रहेगा, लेकिन x लेस देन जीरो है तो ये पॉजिटिव नहीं रह सकता, मतलब यहाँ तो नेगेटिव आएगा ना, मतलब कोई माइनस एक्स आएगा, जैसे माइनस टू आएगा। इसको पॉजिटिव कर, नेगेटिव करने के लिए, मतलब पॉजिटिव करने के लिए माइनस लगाना पड़ेगा आपको, तो अपने आप माइनस यहाँ पर हम जोड़ेंगे और एक्स लिख देंगे, तभी तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। यहाँ हमेशा हम पॉजिटिव चाहते हैं, तो अगर नेगेटिव है तो अपने आप नेगेटिव लगाना पड़ेगा। तो ये इसका पूरा डिस्क्रिप्शन होता है मॉड एक्स का। E to the power mod x है, कहीं ऐसा नहीं है जैसे हमने लॉग एक्स वाला देखा था ना, ऐसा कुछ नहीं है। तो अभी क्या करते हैं कि इसको ये सीधे स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, यानी एफ एक्स अगर आपका e raise to the power mod x है तो इस एफ एक्स को हम ऐसे लिखेंगे, ये होगा e की पावर x यदि, क्योंकि x को ये e की पावर x या e की पावर माइनस एक्स होगा, ये x बनेगा या माइनस एक्स बनेगा डिपेंडिंग कि या x greater than equal to zero है। बिल्कुल इसी तरीके, इसी से लिया मैंने, इसी से ये लिया हुआ x greater than equal to zero या x लेस देन जीरो। तो हमारे पास कॉन्टिन्यूटी और differentiability के लिए क्या चाहिए, किसी पॉइंट पे चेक करते हैं, इधर चेक करते हैं, इधर चेक करते हैं, और दोनों ही मिल गए, ग्रेटर देन जीरो पे भी है, लेस देन जीरो पे भी है। तो हम क्या करते हैं कि इसकी कॉन्टिन्यूटी चेक कर लेते हैं, लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट। x बराबर जीरो पे चेक करेंगे, इसका मतलब यहाँ पर x बराबर जीरो माइनस एच यानी कि माइनस एच रख देंगे, यहाँ x की जगह जीरो प्लस एच यानी कि h रख देंगे, और अपने पास ये वैल्यू क्या है तो मैं कर देता हूँ इसको limit h tends to zero, e की पावर क्या रखना है हमको, माइनस एच रखना है, ठीक है जी। जो लेफ्ट हैंड लिमिट है e की पावर माइनस एच, लेकिन जैसे ही मैंने यहाँ पर रखा, देखिए पहले इसको ऐसे करने से पहले ना ये बता दूं आपको कि हम इसको limit x tends to zero minus लिखेंगे। जीरो माइनस करते ही हमें ये यहाँ पर लिखना है कौन सा फंक्शन हम यूज करने वाले हैं। तो क्योंकि हम लेफ्ट की तरफ जा रहे हैं तो जीरो ये, ये वाला फंक्शन यूज करेंगे ई की पावर माइनस एक्स, और x जब हम x को माइनस एच तब्दील करेंगे, जैसे limit h tends to change change किया हमने, तो e की पावर माइनस एक्स, एक्स क्या है माइनस एच, ये हो गया। तो बेसिकली आपको क्या मिला, e की पावर प्लस एच, है ना, e की पावर प्लस एच हो गया। अब इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, आप limit h tends to zero लगा दीजिए, क्योंकि e की पावर ये जीरो होगा, e की किसी किसी वैल्यू की भी पावर जीरो हमेशा वन होती है। यहाँ पर भी यही काम करते हैं, पहले आप limit x tends to zero plus, अब आप ना जीरो के इधर जा रहे हैं, तो जीरो के इधर जाने का मतलब आप ये वाला फंक्शन यूज करेंगे। तो यहाँ पर हो गया ये आपका e की पावर x use करेंगे, x की जगह आपको h रखना है तो e की पावर h हो गया, ये लिमिट चेंज हो जाएगी, h tends to zero हो गई। अब यहाँ पर h को जीरो रख दीजिए, e की पावर जीरो ये वन हो जाता है। तो लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट दोनों आपकी वन आ गई, है ना, ये दोनों ही वन आ गई। तो आप ये कह सकते हैं कि भाई ये ये आ गई। और f0 करना है, मतलब value of the function at zero, तो इक्वालिटी कहाँ है, यहाँ पर है, तो e की पावर x लेंगे, जीरो रख दीजिए इसकी जगह, e की पावर जीरो यानी कि वन, तीनों बराबर आ गए। तो कॉन्टिन्यूटी x बराबर जीरो पे कॉन्टिन्यूटी चेक हो गई आपकी, ओके। अब हम इसकी करते हैं differentiability चेक, तो मैं क्लियर कर देता हूँ, ये तो आप समझ गए ना, ये अभी अभी हमने किया था, ये आ, इसको डायरेक्ट यूज करेंगे। अब हम differentiability चेक कर रहे हैं, कहाँ पर, x बराबर जीरो पे। तो यहाँ पर लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव कर लेते हैं, यहाँ राइट हैंड डेरिवेटिव कर लेते हैं। करना यही है, f x minus f c by x minus c, c यहाँ पर जीरो है, ये आपका c है, और limit x tends to c. यहाँ पर क्या करेंगे, x को वही जीरो माइनस एच रख देंगे, यहाँ x को जीरो प्लस एच रख देंगे, यानी कि यहाँ h रखना, माइनस एच रखना है, यहाँ आपको प्लस एच रखना है। और जैसे ही हम limit x tends to zero minus करेंगे, बाएं तरफ जाएंगे तो कौन सा बाएं, ये वाला फंक्शन यूज करेंगे, तो e की पावर माइनस एक्स माइनस, अब देखिए एफ सी क्या आ रहा है, एफ जीरो हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, अभी भी मैंने इसमें बताया एफ जीरो क्या था, वन था, तो यहाँ पर आपका वन आएगा, minus one divided by x minus ये सी आपका जीरो है, तो एक्स माइनस जीरो, एक्स आपका माइनस एच है, माइनस एच माइनस जीरो यानी कि माइनस एच नीचे आएगा। यहाँ पर भी इसी तरीके से कर देंगे, limit x tends to zero minus, ज़ीरो प्लस, और ई की पावर यहाँ पर यूज, अब क्योंकि आप ज़ीरो के ऊपर निकल गए, ज़ीरो के ऊपर गए तो कौन सा यूज़ करेंगे, ये वाला यूज़ करेंगे। तो ई की पावर एक्स, ये तो एफ सी तो वही रहेगा और नीचे आपको एच रखना है, लेकिन अभी एच तब्दील करते ही यहाँ पर भी एच तब्दील करना होगा, तो इसको भी कर लेते हैं। एक्स की जगह आप माइनस एच रखेंगे तो ई की पावर माइनस ऑफ ये माइनस है तो ये प्लस एच हो जाएगा, माइनस वन बाय एच, ये एक्स की जगह एच रखेंगे तो ई की power h minus one by h. अब आप ये जानते हैं कि लिमिट एच या एक्स टेंड्स टू ज़ीरो ई की power x minus one by x ये वन होता है, ये हम ऑलरेडी जानते हैं लिमिट जो हमने की थी। तो इसमें अगर हम limit h tends to zero लगाते हैं, यहाँ भी limit h tends to zero लगाते हैं तो हमारे पास क्या आता है, ये वन आ जाएगा, ये भी वन आ जाएगा। अब दोनों वन आ गए, इसका मतलब लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव दोनों बराबर है। Left hand derivative right hand derivative का मतलब ये है कि ये आपके डिफरेंशिएबल होंगे, क्योंकि दोनों वैल्यू जो आपकी आई है वो बिल्कुल सेम आई है। देखिएगा ए की पावर एच ये नहीं, यहाँ पर आएगा माइनस, उसका कारण क्या है आपको याद है, ये माइनस एच था, माइनस एच था ना, तो ये कर तो लेंगे आप, लेकिन ये माइनस वन आएगा जी, ये वन आएगा, ठीक। ये left hand derivative right hand derivative match नहीं कर रहे हैं, कॉन्टिन्यूटी में दोनों मैच कर गए थे और ये वैल्यू भी मैच कर गई थी, तो कॉन्टिन्यूस तो है, कॉन्टिन्यूस एट एक्स बराबर जीरो यस, लेकिन differentiability में ये माइनस वन है, ये वन है, तो differentiability ये वाली एक्स बराबर जीरो पे ये नहीं है। Okay, discuss the continuity and differentiability of this f x function. और ये खैर इस तरीके के सवाल हम काफ़ी कर चुके हैं, तो फटाफट पहले कॉन्टिन्यूटी कर लेते हैं। और सीधा इन्होंने कहा है एक्स बराबर सी पे चेक करिए, तो left hand limit right hand limit, और एक्स को यहाँ पर हम सी है, मतलब सी पे चेक करना है तो सी माइनस एच ले लेते हैं, मतलब ऐसे है ना एक्स बराबर सी, तो यहाँ और यहाँ जाना है, तो अभी हम लेफ्ट हैंड लिमिट पे है तो सी माइनस एच यूज़ करेंगे, एक्स में सी प्लस एच यूज़ करेंगे, दोनों ही जब एक्स बराबर सी नहीं है तो यही फंक्शन यूज़ करना है, यही सी फंक्शन को यूज़ करेंगे। तो एक्स की जगह मैं रख देता हूँ c minus h, c minus h और माइनस सी और cos one by x minus c यानी कि c minus h minus c. यहाँ पर आ जाइए, बिल्कुल सेम काम करना है, सी प्लस एच रख दीजिए यहाँ पर एक्स की जगह, तो c plus h minus c cos one by x की जगह c plus h, c plus h minus c, alright. तो ये आपका बनता है माइनस एच, यहाँ पर बनेगा minus h cos minus one by h, okay. ये माइनस एच, ये cos minus one by h. यहाँ पर आ जाइए। अच्छा, हर जगह आप देखिए ये limit h tends to zero हर जगह लिखना है, हर एक स्टेप पे यहाँ पर भी लिखना है।
मैं बस स्किप कर रहा हूँ, लेकिन आपको हर जगह लिखना है। ये आपका बनेगा h cos one by h, है ना। और आप देखिए कॉस माइनस थीटा क्या होता है, कॉस माइनस थीटा होता है minus, plus cos theta, sine minus theta minus sine theta होता है। तो इसकी तो कोई वैल्यू रही नहीं क्योंकि ये तो माइनस बाहर आएगा नहीं, ये simply minus h cos one by h हो गया या h cos one by h हो गया। अब ध्यान रखिएगा कि जो कॉस थीटा और साइन थीटा होते हैं ये बाउंडेड फंक्शन है। बाउंडेड फंक्शन का मतलब आप इसके अंदर कुछ भी रखते रहे, ये हमेशा माइनस वन और वन के बीच में वैल्यू आएगी इसकी। मैं आपको दिखा भी देता हूँ इसको, ये इस क्वेश्चन में आएगा। अब देखिए ये साइन एक्स का फंक्शन है, ये हमेशा वन और नेगेटिव वन के बीच में रहेगा, चाहे आप कुछ भी कर लीजिए, इसकी जो रिजल्ट आएगा ना, तो यहाँ पर ये बाउंडेड फंक्शन है आपका, ये हमेशा माइनस वन और वन के बीच में आएगा, ठीक है जी। अब इसमें यहाँ पर आपका जो भी आप वैल्यू रखोगे, जब जब लिमिट एच टेंड्स टू करोगे ना आप, तो ये तो जीरो है, तो माइनस जीरो तो खैर जीरो ही होता है, ये भी जीरो हो जाएगा, यहाँ भी limit h tends to zero लगा दीजिए, ये जीरो हो गया, तो zero into something zero into something zero हो गया। इसका मतलब ये है कि ये आपका जीरो आ रहा है, ये आपका जीरो आ रहा है, ठीक है, ये आपका जीरो आ रहा है। इसका मतलब आप ये तो कह सकते हो कि हाँ भाई ये कॉन्टिन्यूस तो है क्योंकि दोनों जगह जीरो आ रहे हैं, क्योंकि ये बाउंडेड फंक्शन हो गया, है ना। तो कॉन्टिन्यूटी तो आपकी एक तरीके से ये चेक हो जाती है यहाँ पे। अब हम अगर इसकी differentiability चेक करेंगे तब क्या करेंगे, differentiability के लिए मैं आपको बताता हूँ, यहीं पे कर लें क्या। Differentiability के लिए आपको मैं left hand derivative right hand derivative तो करूंगा, लेकिन आपको लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव से ही क्लियर हो जाएगा कि क्या आना है, left hand derivative right hand derivative. अब इतना हम सो हम लोग कर चुके हैं कि सीधा हम f x minus f c by x minus c करेंगे और यहाँ पर हम एक्स की जगह वही सी माइनस एच रख देंगे या एक्स की जगह सी प्लस एच रखेंगे, लेकिन ये मैं कर नहीं रहा हूँ अभी, आप यहीं से क्लियर हो जाएगा आपको कि आ, मसला क्या है, क्या वैल्यू आ रही है आपकी। ओके, अब यहाँ पर एफ एक्स की जगह हम रखेंगे ये और एक्स की जगह सी माइनस एच, तो सी बिल्कुल सेम इसी तरीके से आ जाएगा आपका, फाइनल क्या आएगा, ये इसी तरीके से आ जाएगा आपका। लेकिन f x minus f c, f c क्या है, एफ सी मतलब इसमें जब सी रखेंगे तब क्या होगा, तो जब सी रखेंगे तो ये तो देखिए जब मैं एफ सी रखूंगा तो सी माइनस सी जीरो, तो ये तो खैर जीरो बन जाएगा, तो ये वाला टर्म तो जीरो बन गया। एफ एक्स आपका क्या बन रहा है, एफ सी माइनस एच डाल दीजिए, ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं। सी माइनस एच क्या आया था हमारा, था, था minus h cos one by h, ये तो ऊपर आ गया था, और नीचे आपका माइनस एच था।
नीचे माइनस एच आएगा ना, एक्स माइनस सी क्या है, एक्स की जगह आप सी माइनस एच रख रहे हैं और माइनस सी कर रहे हैं तो ये माइनस एच आ गया। अब इस माइनस एच से माइनस एच कैंसिल हो गया, कॉस वन बाय एच आ गया, है ना, कॉस वन बाय एच आ गया। अब ये जो नंबर है ये हमेशा माइनस वन से लेकर वन के बीच में ऑसिलेट कर रही है। ऑसिलेट का मतलब ये होता है, अभी अभी मैंने आपको उसमें भी दिखाया कि ये हमेशा माइनस वन और वन के बीच में ऑसिलेट कर रही है, इसका मतलब ये एक बाउंडेड फंक्शन है, है ना। क्योंकि ये बाउंडेड फंक्शन है इसका मतलब ये है कि left hand derivative derivative exist नहीं करती है। यही आप यहाँ भी प्रूव कर देंगे, यहाँ भी प्रूव करके दिखाई देता हूँ मैं आपको। ये आपका आएगा h cos one by h, क्योंकि यही एफ एक्स यहाँ पर लगाएंगे, और इस जगह पर ये तो ऊपर का निकल के आएगा, नीचे एच है ही, इसको भी काट दीजिए, कॉस वन बाय एच ही आएगा। तो आप ये नहीं कह सकते कि कॉस वन बाय एच और कॉस वन बाय एच दोनों बराबर है इसलिए आएगा। आप बस ये कहेंगे कि भाई क्योंकि कॉस वन बाय एच इसकी वैल्यू माइनस वन और वन के बीच में है, कोई स्पेसिफिक वैल्यू नहीं है, ये ऑसिलेट कर रहा है, इसका मतलब ये है कि x बराबर c पर जो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव या राइट हैंड डेरिवेटिव दोनों एग्जिस्ट ही नहीं करते, ये है ही नहीं। या आप एक और आपको तरीका बताता हूँ, आप कॉस वन बाय एच में जीरो यहां रख दीजिए, तो कॉस इनफाइनाइट को आप कैसे डिफाइन करोगे? ये फंक्शन ही नॉट डिफाइंड है, ये फंक्शन ही नॉट डिफाइंड है। जब डिफाइंड ही नहीं है तो आप इसकी differentiability के बारे में क्या बात करोगे? तो x बराबर c पर ये डिफरेंशिएबल नहीं है, लेकिन x बराबर c पर ये कॉन्टिन्यूस है। Is sin x differentiable? What about cos x? तो सबसे पहले इसको अगर जो लोग करना चाहते हैं अपने आप, उनके लिए मैंने रेफरेंस दे दिया है, लेकिन जो इसको समझना चाहते हैं उनके लिए मैं sin x से शुरू करता हूं। sin x की जो वैल्यू होती है वो हमेशा हमेशा माइनस वन और माइनस माइनस वन और वन के बीच में आती है। इसका मतलब ये है कि ये जो साइन ज़ीरो है, ये साइन ज़ीरो, ये ज़ीरो हो गया यहाँ पर, साइन वन एट्टी, अब इस ज़ीरो को मैं केवल ज़ीरो इंटू पाई लिख रहा हूँ। अभी देखें क्या क्या बनेगा इससे। यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ साइन पाई यानी वन इंटू पाई, यहाँ पर ये ज़ीरो हो गया, यहाँ ज़ीरो है ये, और हमारा मेन क्या रहता है कि कहाँ पर ज़ीरो आ रहा है ये पकड़ना है हमें, है ना। किसी भी differentiability और किसी भी कॉन्टिन्यूटी में हम ये देखते हैं कहाँ एक्स एक्सिस पे कट हो रहा है, जैसे हमने लॉग एक्स में देखा था। यहाँ पर आप गया आपका टू पाई, तो टू पाई पे ज़ीरो हो रहा है जी, यानी ये हो गया आपका ज़ीरो पे, ये आपका वन एट्टी डिग्री पे, ये हो गया आपका तीन सौ साठ डिग्री पे, तो ये टू पाई पे भी जीरो है। यानी कि आप देखें ये जीरो वन टू यानी एन पाई पे जीरो हो रहा है, साइन जो है वो एन पाई पे जीरो हो रहा है। एन आपका इवन भी हो सकता है, एन ऑड भी हो सकता है, क्योंकि वन भी आ गया इसमें और टू भी आ गया और जीरो भी आ गया। वन ऑड होता है, टू, जैसे आगे बढ़ाते चले जाइए आप, साइन थ्री पाई कर दीजिए तो ये भी जीरो होगा, है ना। तो इससे ये क्लियर हो गया कि साइन एन पाई पे जीरो है, तो हमको चेक तो एन पाई पे करना है इसको, है ना। बट अब यहां पर आइए, ये 90 डिग्री पे आपको दे रहा है वन और 270 डिग्री पे दे रहा है माइनस वन। इसका मतलब इसकी मैक्सिमम वैल्यू वन है और मिनिमम वैल्यू माइनस वन है। यानी साइन एक्स हमेशा, जो भी साइन थीटा या एक्स लिखोगे आप, ये हमेशा इसकी जो वैल्यू आएगी वो हमेशा माइनस वन और वन के बीच में आएगी। ये भी आपके दिमाग में बैठना चाहिए, राइट। और साइन 90 माइनस थीटा क्या होता है और साइन 90 प्लस क्या थीटा क्या होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। इसके लिए मैं अभी बता देता हूं। ये होता है आपका ऐड शुगर टू कॉफी। इसका मतलब ये हुआ कि ये आपका जीरो है तो ये पाई है, फिर ये टू पाई है तो ये कितना है थ्री पाई है, ये आपका फोर पाई है। ऐसे आप चलते रहेंगे। एक पाई का मतलब होता है पूरा आप, आप इस तरीके से टू पाई मतलब होता है पूरा घूम गए आप, पूरा 360 डिग्री कवर कर लिया। तो आप देखिए कि इवन पे ये इवन है, ये जीरो टू पाई ये इवन है, पाई टू पाई, पाई थ्री पाई, ये सारे ऑड है। जब आप साइन, क्योंकि यहां पर हम ये सब करने वाले हैं ना, ये करने वाले इसलिए पहले से ही बता रहा हूं आपको, sine n pi minus h या माइनस थीटा, एच है थीटा है जो भी वैल्यू है, तो जब एन पाई से माइनस करेंगे तो वो इधर भी आ सकता है, क्योंकि ये एन पाई मतलब पाई भी हो सकता है, थ्री पाई भी हो सकता है, या फिर फाइव पाई भी हो सकता है। और जब आप sine n pi minus theta करेंगे या एच करेंगे, जो अब यहाँ आगे करने वाले हैं, जब वो यहां भी आ सकता है। क्यों? क्योंकि मान लीजिए sine two pi minus theta किया आपने तो वो इधर लाई करेगा। और ऐड शुगर टू कॉफी का मतलब ये है कि यहाँ केवल कॉस पॉजिटिव होता है, मतलब, मतलब साइन नेगेटिव हो जाएगा। और यहाँ पर क्या है कि जैसे यहाँ साइन पॉजिटिव होता है, तो अगर आप pi minus sine pi minus theta कर रहे हैं, थ्री पाई माइनस थीटा कर रहे हैं, फाइव पाई माइनस थीटा कर रहे हैं, तो वो तो पॉजिटिव में आएगा। लेकिन साइन जीरो माइनस मतलब zero into pi minus theta, two pi minus theta, four pi minus theta जब करेंगे तो ये आपका नेगेटिव में आएगा। ये ध्यान रहेगा, ऐड शुगर टू कॉफी इसलिए बताया मैंने कि इस क्वाड्रेंट में क्या चीज पॉजिटिव होती है, क्या चीज नेगेटिव होती है। अब हम आगे बढ़ते हैं। ये सब कॉन्सेप्ट जो इसलिए मैंने बताया क्योंकि मैं यहाँ डायरेक्टली यूज करने वाला हूं इसको। तो हम क्या करेंगे कि सबसे पहले इसमें ऐसा नहीं कर सकते केवल एन पाई माइनस थीटा करके आप कुछ भी बता दें, आपको ऑड और इवन अलग अलग लेना पड़ेगा, क्योंकि ऑड पे अलग इसका बिहेवियर है, इवन पे अलग बिहेवियर है। ओके, चलिए साहब, तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव निकालते हैं जी इसका।
राइट हैंड डेरिवेटिव साथ साथ निकाल लेते हैं। अब मॉड एक्स जो है, अभी मैं जरा इसको क्लियर कर दूं, ये क्लियर हो गया ना सब, अब मैं क्लियर कर दूं क्योंकि एक चीज और बतानी रह गई आपको, क्योंकि असली मुद्दा तो इसी का है ना, मॉड एक्स का। अब आपको ये पता है कि मॉड एक्स जो होता है वो एक्स होता है अगर x greater than equal to zero हो, माइनस एक्स होता है अगर x less than equal to zero, less than zero हो। इसी तरीके से आप साइन एक्स का जो मॉड करेंगे, मतलब अगर ये साइन एक्स है, ये आपका पॉजिटिव होगा, साइन एक्स होगा यदि x greater than equal to n pi है, जैसे मैंने आपको समझाया। और जैसी मतलब जब आप ऊपर की तरफ जा रहे हैं, साइन की वैल्यू जब ऊपर की तरफ जा रही है तो आप कहेंगे कि भाई ये तो एन पाई है क्योंकि वन की तरफ जा रहे हैं आप। जैसे ही आप नेगेटिव की तरफ जाएंगे, क्योंकि यहाँ साइन क्या है, वन और नेगेटिव वन के बीच में ऑसिलेट कर रहा है, वन को तो कोई दिक्कत नहीं है, वन तक आते रहे। जब ये नेगेटिव पे जाएगा तो हम इसको, हमको इसको अपने आप पॉजिटिव करना पड़ेगा क्योंकि ये मॉड्यूलस है। तो यहाँ माइनस साइन एक्स लगाएंगे अगर x less than n pi है। और एन पाई क्यों लिया, क्योंकि एन पाई पे ही एक्चुअल, अ, ये जीरो हो रहा है। तो जब भी कुछ समझ में ना आए आप बस देख लीजिए फंक्शन जीरो कब हो रहा है, वही पॉइंट हमारे चेक करने के लिए होंगे। तो एक्स एन पाई हो गया। अब हम आते हैं अपने लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव पे और राइट हैंड डेरिवेटिव पे। लेकिन लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव जब हमारा जो x बराबर एन पाई है इसमें एन इवन है, क्या रहेगा ये इवन है, और इवन और ऑड का दोनों मैंने बता दिया आपको क्या करना होगा। तो चलिए साहब ये हम यहाँ पर रखेंगे, हम करना यही है हमें f x minus f c, f c क्या है यहाँ पर एन पाई, ये हमारा सी जो है एन पाई बन गया है, n pi by x minus c, तो x minus c n pi, ठीक है जी, ये हो गया। अब क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव में अब क्या रखते हैं, सी, मतलब जो भी आपको सी माइनस एच या ए माइनस एच जो भी रखना है, तो सी आपका एन पाई है तो एन पाई माइनस एच रख देंगे यहाँ पे। यहाँ पर हम एक्स की जगह एन पाई प्लस एच रख देंगे। ओके, अब इस फॉर्मूले में डाल दीजिए। ये बेसिकली ये मैंने इसलिए किया क्योंकि लिमिट एक्स टेंड्स टू ये एन पाई प्लस पे जा रहे हैं हम, ये लिमिट है x tends to n pi minus पे जा रहे हैं, मतलब हमको चेक जो करना है वो एन पाई के इधर करना है और एन पाई के इधर करना है, क्योंकि हर एक एन पाई पे कुछ ना कुछ हो रहा है। एन पाई माइनस एच हो गया, ये एन पाई प्लस हो गया, एच हो गया, तो एन पाई माइनस एच रखेंगे यहाँ पर, और जैसे ही हम एन पाई माइनस एच रखेंगे लिमिट चेंज हो जाएगी, limit h tends to zero, यहाँ पर आएगा आपका साइन। अब अच्छा फंक्शन कौन सा यूज करेंगे, क्योंकि आप अब पीछे की तरफ जा रहे हैं, पीछे की तरफ में आप माइनस साइन एक्स यूज करेंगे, तो माइनस साइन एक्स की जगह यूज क्या करना है, n pi minus h, minus sine n pi, divided by x नीचे आएगा x minus n pi, x की जगह एन पाई माइनस एच रख रहे हैं तो यही कर देते हैं n pi minus h minus n pi, ये दोनों कैंसिल हो गया, माइनस एच आ गया आपका। अब साइन एन पाई, मैं अभी भी मैंने बताया कि साइन जितने भी एन पाई है वो सारे जीरो हो रहे हैं, सारे जीरो दिख रहे हैं आपको, तो इसको तो जीरो कर दीजिए। तो यहाँ भी साथ साथ कर लेते हैं, इसमें limit h tends to zero, यहाँ पर कौन सा फंक्शन यूज करोगे आप, एन पाई के ऊपर जा रहे हो तो एन पाई के ऊपर जा रहे हो तो साइन पाई यूज करेंगे, साइन साइन एक्स यूज करेंगे, एक्स की जगह आपको एन पाई प्लस एच रखना है, माइनस साइन एन पाई, वो तो खैर जीरो हो जाएगा, अभी अभी मैंने बताया, लेकिन पूरा लिख लेते हैं इसको। नीचे क्या आएगा, x minus c, x minus n pi यानी कि एन पाई प्लस एच, ये रखा मैंने माइनस एन पाई, तो एच आया नीचे केवल। अब ये देखिए क्या बनता है, ये तो जीरो हो गया, इसको हटा दीजिए, इसको भी हटा दीजिए, ये आपका माइनस माइनस तो पहले यहाँ से कैंसिलेशन कर देते हैं, है ना, माइनस माइनस कैंसिलेशन कर देते हैं आपका, तो ये आपका बनता है sine n pi minus theta minus h. N को हमने इवन लिया है जी, ठीक है। अभी मैंने आपको बताया था एड शुगर टू कॉफी से, अगर ये इवन है और माइनस थीटा कर रहे हैं तो ये नेगेटिव आएगा साइन, तो ये नेगेटिव आएगी ये वैल्यू, ध्यान रहेगा ना। तो ये sine n pi minus theta, इसको ऐसे समझ लीजिए, sine n pi minus theta ये होता है माइनस साइन थीटा यदि जो एन है वो इवन हो, बस इतना ध्यान रखना है आपको। तो n sine n pi minus h हो गया ये, मैंने sine n pi minus h क्यों किया, ये तो हमने अप्लाई कर दिया ना, साइन एच हुआ ये माइनस साइन एच, और नीचे आपका एच ऑलरेडी था। अब लिमिट लगा दीजिए एच टेंड्स टू जीरो, आप जानते हैं sine theta by theta limit theta tends to zero, ये वन होता है, तो ये तो वन हो, ये वन हो गया, ये माइनस हो गया, तो माइनस वन हो गया, ठीक है, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव हो गया। इसी तरीके से राइट हैंड डेरिवेटिव पे आ राइट हैंड डेरिवेटिव पे आ जाते हैं, इवन पे चेक कर रहे हैं जी, हाँ, तो sine n pi plus h, अब क्योंकि इवन है ये और एन पाई प्लस एच हो रहा है, यानी कि इसके ऊपर ये, इसके ऊपर आप यहां यहां जा रहे हैं इस जगह पे, एन पाई ये हो गया, एन पाई इवन है, इसका मतलब आप इस जगह पे है और इसके ऊपर आप कुछ ऐड कर रहे हैं, तो ये तो ऑल मतलब सारे के सारे पॉजिटिव होते हैं, तो यहाँ पर sine n pi plus h रहेगा ही रहेगा, मतलब ये तो आपने अप्लाई कर दिया ना, साइन एच होगा। फिर से समझ लीजिए, sine n pi plus theta यदि एन इवन है तो ये आपका साइन थीटा आ जाएगा, बस ये समझ लीजिए, साइन थीटा साइन एच हो गया, नीचे एच है, limit h tends to zero, sine theta by theta का फॉर्मूला हो गया, ये वाला ये वन हो गया, तो ये माइनस वन है, ये वन है, इवन पे लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव बराबर नहीं है, ओके। अब इसी तरीके से आप ऑड पे चेक कर लेंगे। तो मैंने आपको जो है एन इवन पे बता दिया, अब जो एन ऑड है इस पे भी आपको बिल्कुल सेम तरीका अपनाना है, कोई भी दिक्कत हो तो यहां रेफर कर सकते हैं आप, क्लियर है।
इवन का मैंने आपको बताया कैसे करना है, ऑड का मैंने आपको ये बता दिया कि इसी तरीके से करना है, लेकिन इवन ऑड दोनों करने के, एक पे नहीं बता सकते आप। बस ध्यान रखिएगा कि ऐड शुगर टू कॉफ़ी, यहाँ सारा साइन पॉजिटिव होता है, यहाँ साइन केवल पॉजिटिव होता है, यहाँ टेन केवल पॉजिटिव होता है, यहाँ कॉस केवल पॉजिटिव होता है, यहाँ सारे पॉजिटिव होते हैं। जब भी आप एन पाई माइनस एच करेंगे, एन पाई प्लस एच करेंगे, देखना है आपको कि किस क्वाड्रेंट में है, उसके हिसाब से यहाँ साइन बनाने हैं। तो ऑड का मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, वो रेफरेंस भी मैंने दिया हुआ है। अच्छा, अब अब ध्यान रखिए क्योंकि यहाँ पर माइनस वन और वन दोनों बराबर बराबर नहीं आए, इसी तरीके से यहाँ वन और माइनस वन बराबर नहीं आएंगे, तो आप सीधा कह दीजिएगा क्योंकि left hand derivative right hand derivative बराबर नहीं है, लेकिन दोनों के लिए एन इवन और ऑड दोनों के लिए, तब आप कह सकते हैं कि ये साइन एक्स जो है वो मॉड साइन एक्स जो है डिफरेंशिएबल नहीं है, राइट। अब बात करते हैं कॉस मॉड एक्स की। अब कॉस मॉड एक्स अभी अभी मैंने आपको बताया कि अगर x greater than equal to zero हो तो ये इसको हम क्या लिखेंगे, cos x mod x, mod x आपका पॉजिटिव हो जाएगा, मॉड एक्स जो है वो एक्स लिखा जाएगा। एक्स लेस देन जीरो है तो मॉड एक्स आपका नेगेटिव एक्स लिखा जाएगा। तो यहाँ पर क्या आएगा, कॉस नेगेटिव एक्स। लेकिन हम ये जानते हैं cos minus theta plus cos theta होता है, इधर भी कॉस थीटा आएगा, इधर भी कॉस थीटा आएगा या कॉस एक्स आएगा, दोनों जगह। जब ये कॉस एक्स कॉस एक्स आ गया, इसका मतलब ये है कि ये डिफरेंशिएबल रहेगा, क्योंकि हम देखिए लेफ्ट हैंड और राइट हैंड दोनों देख रहे हैं, हमेशा ये कॉस जो है वो आपका कॉस ही आएगा, साइन में नहीं है ऐसा। साइन माइनस थीटा जो होता है वो माइनस साइन थीटा होता है और साइन थीटा थीटा होता है। यहां पर cos minus theta cos theta, cos theta भी कॉस थीटा, तो इस कारण से ये जो कॉस फंक्शन है वो डिफरेंशिएबल है हर जगह पे, ध्यान रहेगा ना, बस इसका एक्सप्लेनेशन इतना है। चलिए साहब, बात ये बात हुई इस डिस्कशन की, बहुत शुक्रिया।